Hi everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So paper one में people development and environment unit के Most Repeated P Y Qs आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। ये ऐसे क्वेश्चंस हैं स्टूडेंट्स जो बहुत बार पेपर में एज it is या फिर घुमा फिरा कर पूछे गए हैं एंड अपकमिंग एग्जाम में भी आपको ज़रूर देखने को मिल सकते हैं। हर एक क्वेश्चन के साथ मैं आपको एक्सप्लेनेशन भी दूंगी ताकि आसानी से आप सब करेक्ट आंसर्स को आइडेंटिफाई कर सकें।
स्टूडेंट्स, इस कम समय में paper 1 की तैयारी करना बिल्कुल पॉसिबल है। बस आपको इसके लिए एक प्रॉपर गाइडेंस के साथ और एग्जामिनेशन के डिफिकल्टी लेवल के हिसाब से स्मार्ट प्रिपरेशन करनी होगी। और इन सभी चीज़ों का ध्यान रखते हुए paper 1 का कंप्लीट कोर्स मैं लेकर आई हूँ, जहां पर डेली आपको दो से तीन लाइव लेक्चर्स मिलेंगे, जिसके साथ आपका पूरा syllabus कवर हो जाएगा। साथ ही हम आपको यूनिट वाइज और टॉपिक वाइज रिकॉर्डेड सेशंस भी देते हैं ताकि इस कम समय में जल्दी से आप सभी हर एक यूनिट को कवर कर सकें। दो व्हाट्सएप नंबर्स आपको दे रही हूँ, आप इन पर कांटेक्ट करके इसकी पूरी जानकारी ले सकते हो। और इस कोर्स के साथ स्टूडेंट्स आप सभी को हमारे एक स्पेशल व्हाट्सएप ग्रुप में ऐड किया जाएगा, जिसमें हर क्लास के बाद आपको पीडीएफ नोट्स मिल जाएंगे, जिससे कि आपका नोट्स बनाने का और एमसीक्यूज नोट करने का समय भी बच जाएगा। एंड रिविजन के लिए ये पांच हजार क्वेश्चंस हैं, जिसमें आपको यूनिट वाइज हर क्वेश्चन के आंसर के साथ एक्सप्लेनेशन भी मिलेगी। और इसमें से आपको paper 1 में पचास में से लगभग थर्टी प्लस क्वेश्चन जरूर एज it is देखने को मिलेंगे। साथ ही फ्री वीडियोस और मॉक टेस्ट भी अवेलेबल है, जिसके लिए आपको ग्लोबल ऑनलाइन ऐप डाउनलोड करना है। स्टोर सेक्शन पर सर्च बार में लिखिए कोर्स का नाम। जैसे ही आप कंटेंट पर जाएंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं बायलिंगुअल कोर्स है, इंग्लिश हिंदी सभी कोर्सेज हैं। आपके एग्जाम के अलावा अदर स्टेट्स के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं वो भी आपको आंसर्स के साथ हम प्रोवाइड करवाते हैं एंड डेली लाइव लेक्चर्स भी आपको हम यहाँ पर देंगे। सो, ये बेस्ट कोर्स है जो कि इस कम समय में आपको एग्जाम ओरिएंटेड तैयारी करवाएगा एंड बहुत आसानी से आप अच्छा स्कोर भी कर सकते हैं।
In which one of the following conference of parties, that is COP, Kyoto Protocol was adopted? So इस क्वेश्चन में पूछा है कि कौन से कॉप में क्योटो प्रोटोकॉल को अपनाया गया था। सो, देखिए स्टूडेंट, सबसे पहले देखते हैं कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज क्या होता है। सो बेसिकली ये एक इंटरनेशनल क्लाइमेट मीटिंग है, इंटरनेशनल क्लाइमेट मीटिंग है जो कि हर साल होती है। ये नाइनटीन नाइंटी फाइव से शुरू हुई है। इसमें एक्चुअली क्या होता है कि जितनी भी मेंबर कंट्रीज हैं वो हर साल मिलती हैं और अपने एनवायरनमेंट को प्रोटेक्ट करने के लिए कुछ डिसीजन लेती हैं, कुछ टारगेट्स डिसाइड करती हैं कि हर कंट्री मिलकर कुछ अपनी जैसे कुछ हानिकारक गैसों को कंट्रोल करने में मदद करेंगे या फिर कैसे पृथ्वी को बचाया जाए अपनी अपनी कंट्री में, उसको लेकर इनिशिएटिव्स लेंगे। तो ये सब चीजें डिसाइड की जाती है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज के अंदर। इस क्वेश्चन में पूछा है कि क्योटो प्रोटोकॉल कौन सी पार्टी में डिसाइड किया गया था, पहली मीटिंग में, तीसरी मीटिंग में, सातवीं मीटिंग में या फिर दसवीं मीटिंग में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number two, that is conference of parties three जो है वो हमारा क्योटो प्रोटोकॉल से जुड़ा हुआ है, जिसको कि नाइनटीन नाइंटी सेवन में अडॉप्ट किया गया था।
ग्रीन हाउस गैसेस के एमिशन को कम करने के लिए। ओके, वैसे ही आप लोगों से ये पूछा जा सकता है कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज इक्कीस किससे जुड़ा हुआ है, तो ये आपका पेरिस एग्रीमेंट से जुड़ा हुआ है, जो कि क्लाइमेट चेंज के लिए या फिर ग्लोबल वार्मिंग के लिए जिसको बनाया गया था। अब एक होमवर्क क्वेश्चन मैं आपको दे रही हूँ, बताइए कॉप छब्बीस यानी कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की जो ट्वेंटी सिक्स्थ मीटिंग हुई थी उसका क्या मेजर रोल था, किस लिए ये की गई थी और कौन से ईयर में की गई थी। अब ये मैंने एक छोटा सा होमवर्क क्वेश्चन आपको दिया है जिसका आंसर मुझे कमेंट करके बताना। अगर नहीं आता आंसर तो भी मुझे बता सकते हो, मैं जरूर आपका रिप्लाई करूंगी। Which of the following are greenhouse gases? Okay, so ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अभी हमने पहले क्वेश्चन में पढ़ा था कि Kyoto protocol basically green house gases को कम करने के लिए बनाया गया है। तो ग्रीन हाउस गैसेस कौन कौन सी हैं? ऑप्शंस हैं carbon dioxide, nitrogen dioxide, methane, chlorofluorocarbon या फिर बेंजीन। सो, देखिए सबसे पहले कार्बन डाइऑक्साइड बिल्कुल आपकी ग्रीन हाउस गैस है, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड को सी ओ टू लिखा होता है, कई बार पूरा नाम देते हैं, कई बार इसका जो केमिकल फॉर्मूला बोलते हैं I think इसको वो लिखा होता है, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड बिल्कुल सही ऑप्शन है। Then we have nitrogen, no nitrogen dioxide नहीं होता है, नाइट्रस ऑक्साइड होता है, ठीक है। मीथेन भी हमारे पास एक ग्रीन हाउस गैस है जिसका फॉर्मूला सी एच फोर होता है। क्लोरोफ्लोरोकार्बन भी एक ग्रीन हाउस गैस है जिसको सिंपली हम सी एफ सी बोलते हैं, बट बेंजीन नहीं है। ओके, तो A, C and D, that is option number three is the correct answer. तो इन तीन के अलावा और भी ग्रीन हाउस गैसेस होती हैं, जैसे कि एक मैंने आप लोगों को बता दिया नाइट्रस ऑक्साइड जिसका केमिकल फॉर्मूला है एन टू ओ। ओके, उसके बाद आता है हमारे पास हाइड्रोफ्लोरोकार्बन जिसको एच एफ सी बोलते हैं, then sulphur hexafluoride S F six और perfluorocarbon, sulphur S F six है सल्फर हेक्साफ्लोराइड। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट ग्रीन हाउस गैसेस हैं जो कि आपको नोट कर लेनी है। The period of Sendai framework for disaster risk reduction is what? Recently ये क्वेश्चन एज it is आपका एच पी सेट में भी पूछा गया था, ठीक है। सो, इनका पीरियड था दो हज़ार पंद्रह से ट्वेंटी थर्टी के बीच में, यानी कि दो हज़ार पंद्रह में ये शुरू हुआ है एंड इन्होंने एक टारगेट सेट किया है कि दो हज़ार तीस तक हमने इसको पूरा अचीव कर लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following was the central aim of the Paris agreement? Okay, so Paris agreement का क्लोरोफ्लोरोकार्बन एमिशन के रिडक्शन को यानी कि इसके उत्सर्जन को कम करना बिल्कुल भी नहीं है, तो ये आपका गलत हो जाएगा।
Okay, अगला है to strengthen the global response to the threat of climate change. अगला है to address biological diversity, no, biological diversity भी नहीं है। एंड नेक्स्ट है more than one of the above, no. Okay, तो इसका सही आंसर है option number two, that is जलवायु परिवर्तन के खतरे के प्रति वैश्विक प्रतिक्रिया को मजबूत करना। आप लोग बस इतना याद रखिए, पेरिस एक बहुत अच्छी जगह है, पेरिस का क्लाइमेट बहुत अच्छा होता है, है ना, तो याद हो गया कि पेरिस का क्लाइमेट बहुत अच्छा होता है, वहां घूमने जाना चाहिए। तो ऐसे याद रख लिया कि Paris agreement basically climate change या ग्लोबल वार्मिंग से रिलेटेड है, जो मैंने अभी आपको बताया कि कॉप इक्कीस में दो हज़ार पंद्रह में इसको शुरू किया गया था। स्टूडेंट्स, अगर आपको ये सेशंस पसंद आ रहे हैं एंड अगर आप चाहते हो कि मैं कंटिन्यू करूं तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, मैं हमेशा की तरह आप लोगों की मदद करूंगी एंड मोटिवेटेड रहूंगी। तो अगर चाहते हो कंटिन्यू रहे सेशंस तो ज़रूर मुझे अपडेट कीजिए। First earth summit for convention on biological diversity was held at. So जैविक विविधता पर जो सबसे पहला सम्मेलन हुआ था, जिसको पृथ्वी शिखर सम्मेलन यानी कि अर्थ समिट भी कहा जाता है, उसको कहां पर आयोजित किया गया था ये पूछा गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर पहले बता देती हूँ, फिर इसको हम एक्सप्लेन करेंगे। ये Rio de Janeiro nineteen ninety two Brazil में इसको कंडक्ट किया गया था। इस केस में रियो दी जेनेरियो जो है ये एक जगह का नाम है जो कि ब्राजील में है। नाइनटीन नाइंटी टू में अर्थ समिट को शुरू किया गया था या अर्थ समिट नाइनटीन नाइंटी टू में हुआ था। इसका नाम रियो समिट भी है, इसका नाम रियो समिट भी है। ये एनवायरमेंट एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए बनाया गया था एंड इसका एक और नाम है जो कि है एजेंडा इक्कीस। तो कुछ भी नाम हो, चाहे अर्थ समिट हो, चाहे रियो समिट हो, चाहे एनवायरमेंट एंड सस्टेनेबल डेवलपमेंट लिखा हो, तो आपको पता होना चाहिए कि ये सब एक ही चीजें हैं। Disaster management plan was launched by Ministry of Home Affairs in. So disaster management plan किया गया था दो हज़ार सोलह में शुरू। What are the correct order of global warming potential of following atmospheric chemical species? So ये बहुत ही ज्यादा important question है, हमें बताना है कि correct order इसका क्या है, सही क्रम में इनको हमें arrange करने के लिए कहा गया है। Okay, तो ऑप्शंस है chlorofluorocarbons, methane, carbon dioxide and nitrous oxide. So सबसे पहले आता है कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, that is सी। तो देखिए सी से यहाँ पर एक ही ऑप्शन शुरू होता है। सबसे पहले कार्बन डाइऑक्साइड, ये ऐसे होगा सी ओ टू, ठीक है, एन टू ओ, इस तरीके से लिखना है ये सी एच फोर। ओके, इसके बाद आता है methane, then we have nitrous oxide और सबसे एंड में है क्लोरोफ्लोरोकार्बन। तो सही आंसर है option number B. Next question is Which of the following statements are true about International Solar Alliance? तो International Solar Alliance जो है ये आपका कॉप छब्बीस के नाम से जाना जाता है, जिसको सन दो हज़ार पंद्रह में शुरू किया गया था। ओके, सो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि आपको याद रखने हैं। सही स्टेटमेंट्स पूछी हैं तो मैंने पहले ही बता दिया कि दो हज़ार पंद्रह में शुरू किया गया था, तो पहली स्टेटमेंट तो गलत है। दूसरी देखिए ए गलत है, तो ये दो ऑप्शंस पहले ही एलिमिनेट हो जाएंगे। India is one of the founding countries there, बिल्कुल सही है, भारत इसमें संस्थापक देशों में से एक है। Its headquarter are in Geneva, बिल्कुल सही है ये भी, सॉरी ये नहीं है, ठीक है, हेडक्वार्टर्स के गनेवा में नहीं है, इसका हेडक्वार्टर इंडिया में है। ये क्वेश्चन भी अभी रिसेंटली दो हज़ार तेईस वाले एग्जाम में एज it is आया था कि इंटरनेशनल सोलर अलायंस का हेडक्वार्टर कहाँ है, तो ये हरियाणा में आपका इंडिया में है, ठीक है। जनवरी दो हज़ार सोलह में ये हेडक्वार्टर नरेंद्र मोदी के द्वारा जो है इनॉग्रेट किया गया था एंड दो हज़ार पंद्रह में इस conference sorry international solar alliance की स्थापना की गई थी। Okay, it was signed by over hundred countries, तो देखो सी भी गलत है तो इसलिए ये वाला ऑप्शन भी गलत हो गया, तो इसका मतलब है ऑप्शन फोर ही सही होगा। It was signed by over hundred countries, बिल्कुल सही है। Mostly sunshine countries are members of this alliance, बिल्कुल सही है। तो correct answer is option number four. Note कर लीजिए जो एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन मैं दे रही हूँ। Very very important question. Okay, so ये क्वेश्चन आपको बोल रहा है कि पेरिस एग्रीमेंट किससे जुड़ा है। अभी मैंने बताया पेरिस का क्लाइमेट बहुत ही ज्यादा अच्छा होता है, तो ए को हमने फोर्थ से मैच कर दिया, ये दो ऑप्शंस हो गए गलत, ठीक है। अभी हम लोगों ने क्योटो प्रोटोकॉल के बारे में भी पढ़ा था। सो क्योटो प्रोटोकॉल आपका क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म से जुड़ा है। सो, ये आ गया आपका third, that is option number four is the correct answer, ठीक है। Rio summit, human environment and Montreal protocol is related to ozone layer and Montreal protocol को नाइनटीन एटी सेवन में बनाया गया था, राइट right? सबकी ईयर, इनका मेन थीम क्या थी, कौन से साल से ये शुरू हो रहे हैं एंड अभी इनका क्या टारगेट चल रहा है, सब याद होना चाहिए। अगर नहीं पता तो उस पर थ्योरी सेशंस भी मैं लेकर आऊंगी, बस मुझे एक बार कमेंट कर दीजिए कि प्रोटोकॉल्स पे थ्योरी सेशन आपको चाहिए। Which of the following is one of the six pollutants under Kyoto Protocol regulation? So Kyoto Proto sorry Kyoto Protocol regulation के अंदर आपका परफ्लोरोकार्बन आता है। मैंने आपको बताया Kyoto protocol is related to green house gases. Six green house gases भी हमने पढ़ ली थी एंड उसमें क्लोरीन भी नहीं था, फोस्जीन भी नहीं था, कार्बन मोनोऑक्साइड भी नहीं था, बस परफ्लोरोकार्बन था। तो यही चीज इस क्वेश्चन में पूछी है। अगर आपने वो क्वेश्चन पढ़ा था तो आपको पता चल गया होगा कि कितना इजी क्वेश्चन है, बस पूछने का तरीका थोड़ा डिफरेंट है।
सो, इसी के साथ फिर आज के सेशन को एंड करते हैं। मैं बहुत अच्छे से आप लोगों को सारे कॉन्सेप्ट्स क्लियर कर रही हूँ और मैं उम्मीद करती हूँ कि ज़रूर आपको ये सेशंस पसंद आ रहे हैं। So thank you so much everyone for watching this video and I wish you all the very best.